लगभग आपको लाइव अब दिख रहा होगा, ठीक है। जस्ट अ मिनट, अच्छा एक बार कंफर्म कर दीजिएगा चीज़ें आपको बेटर दिखाई और सुनाई पड़ रही हैं, ठीक है, क्योंकि मुझे हाँ दिख गया, ठीक है, मेरे पास चीज़ें दिखाई दे रही हैं। Okay, good evening and welcome all. तो आज हम लोग पोएम नेक्स्ट पढ़ेंगे, that is the Express by Stephen Spender. Stephen Spender is also a modernist poet. अच्छा, आ, हम लोग क्लास को बिगिन करें उससे पहले अगर आपका कोई क्वेश्चन है then फट से लिख दीजिए, उसका जवाब दे करके तब हम लोग क्लास पर मूव करेंगे, ठीक है। और बहुत ही आज पूरा एक घंटे का सेशन नहीं होगा क्योंकि पोएम छोटी भी है और सिंपल है और फटाफट से, और हाँ लेट हो चुका है तो हमारे पास भी समय कम है, ठीक, इसलिए फटाफट से इस पोएम को समझा करके बता करके टेक्स्ट पर ही चर्चा करेंगे और कोई चर्चा नहीं करेंगे। तो जल्दी से अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो लिख दीजिए, अदरवाइज हम लोग टेक्स्ट पर चर्चा करेंगे। That is the Express, Stephen Spender. देखिए पोएम का जो टाइटल है इसी से समझ में आ रहा है, means that poem is talking. Sir offline class चलेगी नहीं चलेगी, क्योंकि वहाँ पर इलेक्शन से संबंधित लोग रुके हुए हैं। I hope आज भी क्लास नहीं चली होगी, मैं डिपार्टमेंट नहीं गया था, विश्वविद्यालय नहीं गया था, लेकिन मुझे उम्मीद है कि क्लासेस नहीं चली होंगी। अगर चली थी तो आप हमको बताइए तो मैं आ, बात करूंगा फिर से, क्योंकि मुझे पूरी स्थितियां यही दिखी हैं कि वहाँ क्लास चलने की स्थिति नहीं है, इसलिए ऑफलाइन क्लास मुश्किल है। अगर 10 मार्च के बाद चीज़ें बचती हैं, आपके लिए एग्ज़ाम में समय रहता है, तब शायद जो है हो पाए, ठीक है। कल छुट्टी है, किस बात की छुट्टी भाई? कल कुछ है क्या? अमावस पूर्णिमा कुछ है? पूर्णिमा है शायद, जो भी है, अगर कल छुट्टी है वेल एंड गुड, बाकी ऑनलाइन की कोई छुट्टी नहीं है, ऑनलाइन जो भी रहेगा हम पढ़ाएंगे। और अभी तीन पोएम आपकी, पोएम तो चार बची हैं, ठीक है। तो टी एस इलियट का क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे, टेक्स्ट पूरा नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा। अगर समय मिलेगा तो कोशिश करेंगे उस टेक्स्ट भी डिस्कस कर लेंगे। सर एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में कुछ पता चला, कब तक खुलेगा? देखिए एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर के आप लोगों में बहुत पैनिक है। एक बात स्पष्ट रूप से एक ही बार में सुन के समझ लीजिए सारे लोग ध्यान से। इसके पहले जो एग्जामिनेशन फॉर्म आया था वो प्राइवेट के लिए था, रेगुलर के लिए नहीं था, ठीक है। उसको प्राइवेट के लिए ओपन किया गया था। अब उस वेबसाइट की दिक्कत थी कि रेगुलर वाला डिटेल डालने पर भी वो खुल रहा था, ठीक है। तो प्राइवेट के लिए नोटिस आई थी, प्राइवेट के लिए वो फॉर्म था, प्राइवेट वाले भरे हैं। अभी रेगुलर के लिए फिर से नोटिस देगा विश्वविद्यालय और आपको पंद्रह से बीस दिन का समय मिलेगा फॉर्म भरने में। उसके लिए पैनिक मत करिए, आप सिंपली पढ़ने पर फोकस करिए। अभी रेगुलर का फॉर्म नहीं भरा गया है, जो फॉर्म आया था वो प्राइवेट का था। इतना स्पष्ट हो गया, अगर नहीं हुआ तो पूछ लो क्या दिक्कत है। स्पष्ट रूप से जान लीजिए कि जो फॉर्म था वो प्राइवेट का था, रेगुलर के लिए अभी फॉर्म फिर से आएगा, नोटिस आएगी प्रॉपर प्रॉपर उसकी बिगिनिंग की डेट रहेगी, एंडिंग की डेट रहेगी, पंद्रह से बीस दिन का समय रहेगा, ठीक। और सर हजरत अली जी का जयंती और रविदास जयंती, अच्छा चलिए जो भी है, छुट्टी है, रविदास जयंती है, हजरत अली की जयंती है, तो सभी को जन्मदिन की मुबारकबाद, ठीक है, दोनों लोगों को जिनकी जिनकी जयंती है। आने वाले समय में हमारी जयंती पर भी छुट्टी हुआ करेगी, ठीक है, तो हमारी जयंती की भी छुट्टी आप लोग मनाएंगे। आप ये बता दीजिए एग्ज़ाम कब से होगी? राइट इमोशन, आपका इमोशन एग्जामिनेशन की डेट पर अगर अटका हुआ तो निश्चित रूप से आप जान लीजिए कि तेरह मार्च के पहले एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। एक बार पेपर में न्यूज़ आई थी कि तेरह मार्च के बाद पेपर संभव है, लेकिन मुझे जो स्थितियां दिखाई दे रही हैं वो और लेट की दिखाई दे रही हैं। फिलहाल आप तेरह मार्च के बाद मान करके चलिए, ठीक। आगे चलते हैं। अब और कोई क्वेश्चन हम नहीं आंसर करेंगे, कुछ नहीं पढ़ेंगे, सीधे सीधे हम लोग टेक्स्ट पर चलते हैं, इन सब की चर्चा हम लोग अलग से करेंगे। चलिए आगे चलते हैं। That is, देखिए हम जैसे इसका जो टाइटल है Express, ठीक है, क्या है, The Express. इसी से आपको ये बात समझ में आ रही है कि ये ट्रेन है, ट्रेन है और कैसी ट्रेन है, Express ट्रेन है। बट यहाँ पर जो ट्रेन है, इस ट्रेन को क्या किया गया है, परसानीफाई, ठीक है, परसानीफाई किया गया है किसके रूप में, एज अ लेडी। कैसे, as a lady, that is queen. ठीक, एक क्वीन के रूप में, एक लेडी के रूप में इस ट्रेन को परसानीफाई किया गया है। और यहीं पर आप लाइव पढ़ाते हैं, अच्छा लगता है, आकाश यादव। भाई आकाश जी लाइव पढ़ाते हैं, अच्छा लगता है, पढ़ लीजिए, हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है, और अच्छा लगता है आप पढ़ने आते हैं, धन्यवाद आपको।
तो यहाँ पर जो ट्रेन है उसको पर्सनिफाइड वे में बात कर रहा है, मतलब सारे मूवमेंट, सारे एक्शंस ट्रेन के एक लेडी के साथ, एक क्वीन के साथ एसोसिएट कर दिए गए हैं और उसी का डिस्क्रिप्शन है। बहुत सिंपल सी पोएम है, ठीक है। और ये आ, कहीं ना कहीं से जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है और नेचर है, इनका कंट्रास्ट भी एंड में जा करके होता है। आगे देखिएगा, शुरुआत है, कह रहा है after the first powerful plain manifesto the black statement of pistons without more fuss but gliding like a queen she leaves the station. पहला सेंटेंस तीन लाइनों में पूरा होता है। कह क्या रहा है कि after the first powerful plain manifesto, manifesto का मतलब होता है मुखपत्र या शुरुआती चीज, ठीक है, शुरुआती घटना या शुरुआती बातचीत। तो शुरुआती बातचीत क्या है, शुरुआती चीज मैनिफेस्टो क्या है, that is powerful plain manifesto, ठीक है। बहुत जैसे ट्रेन जब स्टार्ट होती है, चलना शुरू करती है, उस समय जो उसकी पहली साउंड होती है वो थोड़ा सा पावरफुल होती है बट प्लेन होती है, तो उसी को वो प्लेन मैनिफेस्टो कह रहा है। पहली साउंड जो है उस पहली शार्प, तेज और काफी गंभीर साउंड के साथ, that is manifesto for that, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, the black statement of piston, ठीक है। उसके बाद जो इंजन के पिस्टन्स हैं उनकी जो साउंड आती है, ठीक है। उसके बाद जो आ, एक मिनट जस्ट आप वेट करिएगा, कुछ हम काम कर रहे हैं।
Okay, so I am back. क्या पूछ रहे हैं? Synonym of manifesto. देखिए मैनिफेस्टो का एग्जैक्ट सिनोनिम तो मैं नहीं बता पाऊंगा। आप फिलहाल मैनिफेस्टो को आप कह सकते हैं रिटन स्टेटमेंट और सिर्फ स्टेटमेंट, ठीक है, या फर्स्ट स्टेटमेंट या फर्स्ट डिक्लेरेशन कह सकते हैं। मैनिफेस्टो को आप फर्स्ट डिक्लेरेशन कह सकते हैं, ठीक। सामान्यतः आज के समय में मैनिफेस्टो का यूज राजनीतिक पार्टियों के घोषणा पत्र के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। किसी भी चीज़ के, अ, जो पहला डिक्लेरेशन होता है, फर्स्ट डिक्लेरेशन होता है, उसी के लिए मैनिफेस्टो का यूज़ होता है। तो कह रहा है कि after the first powerful plain manifesto means after the first and simple declaration, ठीक है, the black statement of pistons, जो इंजन के पिस्टन्स हैं उनकी साउंड को ब्लैक स्टेटमेंट कहा जा रहा है। यहाँ पर जो पिस्टन्स के साउंड हैं, ठीक है, पहले एक तेज आवाज ही that is, uh, manifesto, and उसके बाद जो पिस्टन्स की कंटिन्यूअस साउंड आ रही है उसको जो है यहाँ पर ब्लैक स्टेटमेंट कहा जा रहा है। किसका? Of pistons. Without more fuss, fuss का मतलब होता है बहुत शोर शराबा, बातचीत। तो कह रहा है बहुत ज्यादा शोर शराबे के बिना, बहुत ज्यादा, अ, बातचीत के बिना, बहुत डिस्कशन के बिना, बहुत परेशानी के बिना, बट ग्लाइडिंग लाइक अ क्वीन, ठीक है, she starts moving like a queen, the train, the express train starts moving. अभी जस्ट स्टेशन से निकली हुई है, ठीक है। आगे देखेंगे कैसे निकल रही, यहीं पर उसका पर्सनिफिकेशन हो गया लाइक अ क्वीन, और लाइक आया तो यहां से आपको एक, अ, फिगर ऑफ स्पीच मिल गई जिसको आप सिमिली कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, सी लीव्स the station, और जैसे धीरे धीरे ग्लाइड करते हुए मूव की और उसने क्या किया, स्टेशन को छोड़ करके आगे बढ़ गई, सी लीव्स द स्टेशन, ठीक है। एक इमेज आपके दिमाग में बनती चल रही है। आगे देखेंगे, without bowing with restraint unconcern she passes the houses which humbly crowd outside. अभी स्टेशन से निकल गई तो दोनों तरफ से घर हैं, ठीक है, तो क्या कैसे इसका रिएक्शन है, कैसा बिहेवियर है, विदाउट बाविंग, ठीक है, बिना झुके हुए, बिना ध्यान दिए हुए, and with restraint unconcern. Restraint का मतलब है अड़ियल, ठीक है, जो समझौता ना करने वाला हो, और उसके बाद कह रहे कि अनकंसर्न, जिसको उस चीज से कोई कंसर्न ना हो, कोई लेना देना ना हो, तो मतलब विरक्त भाव से, सीधे सीधे आप कह सकते हैं कि बिना ध्यान दिए हुए विरक्त भाव से वो जो ट्रेन है like a lady starts moving, station छोड़ा और आगे बढ़ी, तो किस पर कोई ध्यान नहीं है, किसके प्रति विरक्ति है? She passes the houses which humbly crowded outside. जो बाहर की तरफ घर क्राउडेड हैं उनके प्रति पूरी तरह से विरक्त है, उनके प्रति कोई इसका ध्यान नहीं है, चुपचाप अपने रास्ते पर जा रही। ठीक है, आगे देखिए, ओ सॉरी, हाँ, Like a queen, she leaves the station without bowing and with restrained unconcern, she passes the houses which humbly crowded outside. The gaswork and at least a heavy page of death. इतना पूरा एक साथ समझ पढ़िएगा। The heavy page of death printed by gravestones in the cemetery. Cemetery कहते हैं ग्रेवयार्ड को, ठीक है। क्या कह रहे हैं? गैस वर्क्स। गैस वर्क्स का मतलब फैक्ट्रीज, जहां पर गैस वर्क्स हो रहे हैं, कुछ काम किए जा रहे हैं, workshops. And at least the heavy pages of death. और क्या चीज है आसपास में? The heavy pages of death, ठीक है। जो सेमेट्री में ग्रेवस्टोन्स हैं उन ग्रेवस्टोन्स को हैवी पेजेस ऑफ डेथ कहा जा रहा है, जिन पर मृत्यु का आ, समाचार लिखा हुआ है, जो मृत व्यक्ति हैं उनके विषय में डिटेल्स लिखी हुई हैं, वो है सेमेट्री में। मतलब जो घर किनारे किनारे क्राउडेड हैं, जो फैक्ट्रीज हैं, जो वर्क हाउसेज हैं, और जो सेमेट्रीज हैं, लोग मरे पड़े हुए हैं अपनी कब्रों में, जहां उनके नाम के वो आ, पत्थर लगे हुए हैं, उनमें उनको सब, उन सब के प्रति पूरी विरक्त भाव से ट्रेन आगे बढ़ रही, ठीक है। स्टेशन छोड़ा धीरे धीरे, अब ट्रेन आगे निकली, तो जो घर हैं, जो फैक्ट्रीज हैं और भी जितनी सारी चीज़ें हैं, उनके प्रति विरक्त भाव से आगे बढ़ रही। कैसे बढ़ रही? Like a queen, like a lady, ठीक है। आगे करें बियॉन्ड द टाउन. अब आगे बढ़ती गई, अब शहर खत्म हो गया, बियॉन्ड द टाउन, टाउन के बाद there lies the open country. यहां पर कंट्री का मतलब है विलेज, रूरल एरिया, ठीक है। जहां से टाउन खत्म होता है वहां से क्या स्टार्ट होता है? लाइज द ओपन कंट्री, ठीक है। रूरल एरिया है, गांव का स्थान है, जहां पर चीजें खुले खुले खेत हैं, सब कुछ खुला खुला सा है, ठीक है। वेयर गैदरिंग स्पीड, और वहां तक पहुंचने के बाद इसने क्या किया? सी स्टार्ट टेकिंग स्पीड। अब ट्रेन थोड़ा सा गति पकड़ रही है, थोड़ा सा स्पीड ले रही है। सी सी एक्वायर्स मिस्ट्री, ठीक है। और जैसे उसको स्पीड मिल रही है, गति मिल रही है, इट बिकम्स मिस्टीरियस, ठीक है, क्योंकि जब, अ, स्पीड में होगी ट्रेन तो उसको देखने वालों को सारी चीजें स्पष्ट नहीं दिखेंगी। ठीक है, कौन सी ट्रेन है, क्या लिखा हुआ है उस पर, कहाँ से कहाँ तक चलती है, क्या नंबर है, ये चीजें स्पीड में चलती हुई ट्रेन के विषय में नहीं पता चल सकता है। That's why this is mysterious. ठीक है, जब स्पीड ले ली इसने गांव के एरिया में पहुंच करके, then it becomes mysterious. आगे कह रहे हैं the luminous self possession of ships on ocean. किस तरीके से? The luminous, luminous का मतलब होता है चमकदार। रात के समय में जैसे ट्रेन निकलती है तो उसके अंदर की लाइटें जलती हैं तो वो ल्यूमिन करती है, चमकती है। ठीक है, कह रहा है कि द ल्यूमिनस सेल्फ पोजीशन, ठीक है, आप खुद में जो है वो पोजेस हो, खुद में, अ, संतुष्ट हो, वो ट्रेन ल्यूमिनस चमकदार है किसकी तरह? Of the ship on ocean, जैसे एक बड़े समुद्र में एक जहाज तैर रहा हो, स्मूथली रन करता जा रहा हो, ठीक उसी तरीके से ये आगे बढ़ती जा रही है ट्रेन। ठीक है, इतनी बातें क्लियर हैं। आगे देखेंगे, नेक्स्ट लाइन है, next sentence, it is now she bring to sing. अब उसकी आवाज पर कवि का ध्यान जा रहा है। क्या कह रहा है कि it is now she begins to sing. अब उसने अपना गीत आरंभ किया है। उसकी जो साउंड है is like a song, at first quite low, और शुरुआत में ये जो साउंड है, ये जो गीत है, क्वाइट लो, काफी धीमी आवाज में है। या फिर आप यहाँ पर साउंड, इस सिंगिंग को आप उसकी विसल से भी कंपेयर कर सकते हैं, जो उसकी सीटी बज रही है उससे भी कंपेयर कर सकते हैं, उसको भी समझ सकते हैं कि पहले क्या कि स्लो जो है आवाज में उसने हॉर्न बजाया ट्रेन ने, देन लाउड। अब चूंकि यहां पर इसको पर्सनिफाई किया गया है as a lady, as a queen, that's why here the word singing has been used. ठीक है, उसको एक निर्जीव वस्तु के रूप में नहीं देख रहे हैं, उसको एक सजीव के रूप में देखा जा रहा है, एक लेडी के रूप में देखा जा रहा है। क्या कह रहे हैं? एट फर्स्ट क्वाइट लो, पहले बहुत स्लो आवाज में गाती है, देन लाउड, और तब फिर थोड़ा सा तेज होती है, and at last with jazzy madness. Jazzy word जो है ये एक जैज म्यूजिक है, ठीक है, उससे लिया गया है। ठीक, जैज म्यूजिक क्या होता है उसको आप गूगल पर पढ़ेंगे तो उसके विषय में आपको जानकारी मिल जाएगी। तो जैसे जैज म्यूजिक एकदम पागलपन के तरीके से चिल्लाने वाली साउंड में गाया जाता है, एक मैडनेस के साथ गाया जाता है, तो, तो उसी तरीके से वो गाना गाने शुरू कर दी। यानी कि जो विसल उसकी बज रही है, जो सीटी बज रही है ट्रेन की, पहले स्लो बजी, फिर लाउड, फिर मैडनेस टाइप की लाउडर, ठीक है, स्लो लाउड एंड लाउडर। आगे the song of her whistles. अब यहां पर बता दिए कि सॉन्ग कौन सा है, सॉन्ग ऑफ हर वेसल्स, उसके जो हॉर्न है उसका साउंड है।
स्क्रीमिंग एट कर्व्स, कर्व का मतलब होता है वक्राकार, ठीक है। कर्व्स किसके कर्व हैं? ऑफ डिफेनिंग टनल्स, ठीक है, जो टनल्स हैं, ठीक है, जिनके अंदर इतना शोर हो जाता है कि वो किसी को भी बहरा करते हैं। जैसे ही उस टनल के गेट पर पहुंचती है, उसके कर्व पर पहुंचती है, जहां से टनल शुरुआत होती है उसको कर्व कह रहे हैं, ठीक है, वहां पर एक वक्राकार जो है आकृति होती है उस टनल के शुरुआत की। तो जैसे वहां पर पहुंचती है तो ये जो इसकी साउंड है उस टनल को डेफनिंग बना देती है, एकदम से बहरा कर देने वाला, ठीक है। आगे कह रहे हैं breaks innumerable bolts and always light aerial underneath goes the elate meter of her wheels. ये sorry, elate meter of her wheels, ठीक है। तो यहां पर अब उसके मूवमेंट की स्थिति को दर्शा रहा है। क्या कह रहे हैं कि पहले तो वहां वेसल बजाती है ऑफ डेफनिंग टनल्स, उसके बाद ब्रेक्स जैसे चीजों को तोड़ती हुई, किसको, इन्यूमरेबल बोल्ट्स, ठीक है, जैसे अनगिनत बोल्ट्स को तोड़ा गया हो, ठीक है। बोल्ट्स का मतलब जो आ, आप लोग समझते हैं बोल्ट that is वो जिससे चीजों को कसा जाता है, ठीक है, जैसे अनगिनत बोल्ट्स को आ, ठीक है तोड़ा गया हो, इतनी ज्यादा साउंड। आगे कह रहे हैं कि एंड ऑलवेज लाइट, और हमेशा हल्का जो है लाइट है, प्रकाश है, एरियल हवा में है, ठीक है, अंडरनीथ नीचे भी है, goes the elate meter of her wheels, जो उसका मीटर है, उसकी जो लंबाई है उसके व्हील्स की, वो लगातार मूव कर रही है। आगे बढ़ेंगे, steaming through metal landscape on her line, ठीक है। आगे कह रहे हैं स्टीमिंग थ्रू, चूंकि ये जो ट्रेन है वो स्टीम से चलने वाली ट्रेन है, इसलिए कह रहे हैं कि स्टीमिंग थ्रू मेटल, ठीक है, जो धातु के बने उसके बॉयलर्स हैं, उस धातु के बने बॉयलर्स से होकर के जो स्टीम निकल रही है, ठीक है, metal landscape on her lines, ठीक है, वहां से होकर के वो उसके लाइंस पर आती है स्टीम, ठीक। She plugs now ears of wild happiness, where speed throws up strange shapes, broad curves and parallels clean like the steel of guns.
ठीक है, अब वहाँ पर क्या करें, वेयर स्पीड थ्रोज, जहाँ पर उसकी जो स्पीड है, उसकी जो गति है, थ्रोज अप, फेंकती है या बनाती है। स्ट्रेंज शेप, जो उसमें से स्टीम निकल रही है, जो धुआँ निकल रहा है, वो अलग अलग शेप बनाता है उसकी गति के कारण। ब्रॉड कर्व्स, बड़े बड़े कर्व्स बनाता है। And parallels clean like the steel guns, और पैरेलल जो है एक लाइंस भी बनाता है, ठीक है, लाइक स्टील गन्स, जैसे स्टील की गन होती हैं उसी तरीके से आकृतियां भी बनाता है। आगे करें, at last further than Edinburgh at Rome और रोम। इसके बाद आगे बढ़ती है तो कहाँ पहुँचती है, एडिनबर्ग पहुँचती है या फिर रोम पहुँचती है, दोनों जगहों के नाम है। Beyond the crust of the world, beyond मतलब से परे, the crust of the world, इस संसार की एक पपड़ी मानी जा रही है कि ये जो एडिनबर्ग और रोम है इससे आगे बढ़ करके वो एक वर्ल्ड से बियॉन्ड होकर के इन्यूमरेबल, इन्यूमरेबल का मतलब होता है जिसको गिना ना जा सके, असंख्य, अनगिनत, ठीक है। आगे देखें, बियॉन्ड द क्रस्ट, ठीक है, beyond the crust of the world, ठीक है। इसमें एक पोएट का जो इमेजिनेशन है कि ये जो वर्ल्ड है उसका एक क्रस्ट है, उसकी एक बाहरी आवरण है, उस आवरण के बाहर जा रहा है, ठीक है। सी रीचेस नाइट, अब इस संसार से निकल करके वो कहाँ पहुँच गई, अंधेरे में पहुँच गई, ठीक है। अब अंधेरे में रात के समय पहुँच गई, where only a low stream line brightness, और यहाँ पर अब क्या दिख रही है, एक स्ट्रीम लाइन जैसी ब्राइटनेस दिखाई दे रही है, वो ट्रेन एक चमकदार एक रेखा जैसी दिखाई दे रही है। Or phosphorus on the tossing hills is white, ठीक है, या फिर जैसे एक टॉसिंग हिल पर, किसी पहाड़ी पर जो फास्फोरस निकल रहा हो, वो जल रहा हो, वो चमक रही हो, उसकी एक लाइन बन रही हो, ठीक है, उस तरह से वो एक आकृति बनती दिखाई दे रही। आह लाइक अ कॉमेट, और ये कैसा प्रतीत हो रहा है, it seems like a comet, ऐसा लग रहा है जैसे एक जो है पुच्छल तारा का उदय हुआ हो, आगे उसके रोशनी ज़्यादा है और पीछे हल्की सी रोशनी की उसकी पूंछ बनती जा रही है, ठीक है। आगे कह रहे हैं।
She moves entranced wrapped in her music on bird song, ठीक है, और वो अपने संगीत में लिपटी हुई आगे बढ़ती है, मूव ऑन करती है, बढ़ती जाती है। No nor bough breaking with honey buds shall ever equal. कह रहा है कि नहीं, कभी नहीं, ब्रेकिंग विद हनी बड्स, ठीक है, जो अब प्रकृति की यहाँ पर बात कर रहा है कि जो प्रकृति के साथ इसकी क्या सिमिलरिटी हो सकती है, जो बाउ बर्ड्स हैं, ठीक है, जो आ, इसको आप कह सकते हैं कि जो ब्रांचेस हैं, ठीक है, और उन पर जो हनी बर्ड्स हैं, ठीक है, हनी बीज हैं, उनके जो बर्ड्स लगे हुए हैं, जो छत्ते लगे हुए हैं, वो सारे हाइव्स जो हैं, उनकी जो चीज़ें हैं, मीन्स की naturality can not be equal to this, ठीक। यहीं पर इसका जो है ये एंड होता है। सिंपल सा जो ट्रेन की एक यात्रा है, एक जर्नी है, उसके थ्रू चीज़ों को आपको एक इमेज क्रिएट करते हुए किस तरीके से ये जो ट्रेन है वो इंडिफरेंट है, किससे इंडिफरेंट है, जो आसपास की नेचुरल सीनरी है, जो आसपास की चीज़ें हैं, उससे कितनी इंडिफरेंट होकर के मूव कर रही है। उसी तरह से ये जो संसार है, जो इंडस्ट्रियल वर्ल्ड है, जो मटेरियल वर्ल्ड है, वो नेचुरल वर्ल्ड से कितना डिफरेंट है, कितना इंडिफरेंट है, कितना अलग होकर के चल रहा है, वही यहाँ पर पोएट दिखाने की कोशिश कर रहा है। तो ये था आज का टेक्स्ट। आधे घंटे में ही हम सेशन को ख़त्म करना चाह रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हम इतनी ही बातें रोकेंगे। एमए फाइनल ईयर का एग्ज़ाम कब होगा पता नहीं कब होगा भाई, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर अभी अगर कोई एक आध ज़रूरी बात हो तो पूछ लीजिए, बाकी अब इस पर एक डिस्कशन और क्वेश्चंस का जो डिस्कशन होगा वो जब सारे पोएट्स के साथ जब डिस्कस करेंगे तो इस Stephen Spender के विषय में डिस्कस करेंगे और इसका जो है क्रिटिकल एप्रिसिएशन कैसे क्या लिखना है उस पर भी थोड़ा सा ब्रीफ डिस्कशन हो जाएगा, या फिर जिस तरीके से हम छोटे-छोटे वीडियोस बना रहे हैं कोशिश करेंगे उसी तरीके से कुछ करते हैं, ठीक है। I hope कि चीज़ें आपको समझ आई होंगी। अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं, एक मिनट का समय है, आप फट से पूछ लें, तो एक मिनट में आपको सेशन को एंड करेंगे।
सर कोई भी क्लास नहीं चलेगी। देखिए कोई भी क्लास का जिम्मेदार मैं नहीं हूँ, कोई भी क्लास तो विश्वविद्यालय बताएगा। Disha Bhaskar of phosphorus on white, अच्छा इसका मतलब देखिए फास्फोरस जो है एक जलने वाली चीज़ है, ठीक है, उसकी लाइट से इसको यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है, जो रात में ट्रेन लाइट जलती जा रही है उससे कंपैरिजन किया गया है, ठीक है। आप एक बार और उसको देखिएगा, समझिएगा, चीज़ें नहीं समझ में आएंगी तो हम लोग अगली पोएम पढ़ने से पहले फिर से पूछिएगा। तो वो जब हम लोग कल कौन सी ट्री डिस्कस करनी है, I think हम लोग नेक्स्ट पोएम कौन सी पढ़ेंगे, ट्री एंड लेरिक रेलिक है, तो नेक्स्ट शायद ट्री है, ट्री डिस्कस करेंगे। तो वहाँ पर आप इसको, जैसे हम क्लास शुरू होने से पहले एक बार पूछते हैं ना कि आप क्वेश्चन पूछ लीजिए कोई है, तो वहाँ पर आप हमको याद दिला दीजिएगा, हम इस पोएम को, इस लाइन को फिर से आपको डिस्कस कर देंगे, ठीक है। तो आज अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे कल सात बजे ही। आज लेट हो गई थी क्लास, हम कहीं चले गए थे, तो आज जो है आठ बजे हुई क्लास, कल सात बजे ही होगी। मिलेंगे सात बजे, पढ़ेंगे ट्री, अगर पॉसिबल होगा तो ट्री और रेलिक दोनों कल पढ़ करके ख़त्म कर देंगे, ठीक है। I hope चीज़ें आपको क्लियर हैं, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। क्लासेस जो चल रही हों अपने अपने विषय संबंधित टीचर्स से एक बार पूछ लीजिए, ठीक है, या विश्वविद्यालय जा कर के देख लीजिए। अगर आपकी क्लासेस चलती हैं तो अटेंड करिए, नहीं तो सेल्फ स्टडी की कोशिश करिए, क्योंकि सेल्फ स्टडी ही बेस्ट स्टडी है आपके लिए, ठीक। मिलेंगे कल शाम को सात बजे अगली क्लास में, ट्री पढ़ेंगे, या फिर अगर कर पाएंगे हम लोग तो दोनों पोएम्स पढ़ लेंगे। ट्री।